हालो फ्रेंज वेलकम अगें टू मैं चैनल कहानिया अजब कजब तो फिर से लिए आया हूं फ्रेंज आप सब लोगों के लिए एक नई और यूडिक स्टोरी और स्टोरी का नाम है एक समय की बात है, एक समय ऐसा हुआ जब जानवर सच में बोल सकते थे, वहाँ पर चार समझदार जानवर रहा करते थे, एक खरगोश, एक गीदर, एक ओटर यानि उद बिलाव और एक बंदर, वह चार अच्छे दोस्त थे और हर शाम उनकी महविल जमती, और वह पूरे दिन की बातों के बारे में बाते करते, एक दूसरे की राए लेते और फिर एक सही निंडे लेकर उस पर कारे करते, मगर खरगोश इन सब में सबसे समझदार, अकलमंद और धहरे वाला था, वह मनुश्यों की एहमियत और उनकी समझदारी को बहुत मानता था और ये भी मानता था कि मनुश्य हर चीज में जैनवरों से उपर ही हैं, और वह हमेशा अपने इनी दोस्तों से मनुश्यों की तारीफ करता था। बेसहारा लोगों की मदद करेंगे, विकारियों को भीग भी देंगे, चलो हम सब लोग भी ऐसा ही कुछ करें, ताकि हम मनुश्यों को और भी भली बाती जान सकें, खर्गोश के सभी दोस्तों ने हामी भरी और अपने अपने रास्ते चले गए, अगले दिन सबसे पहले उ बहुत भूका हो जाऊंगा, मैं कुछ ऐसा इंतिजाम करूँ कि अपवास जब शाम को पूरा हो जाए, तो मेरे पास खाने को बहुत कुछ हो, और भै फिर नदी की ओर चल पड़ता है, वो देखता है कि एक मचवारे ने बहुत सारी मचली पकड़ी हैं, सुबा सुबा और मैं उने पास ही रेत में दबा रहा है, और यह सोच कर मचवारा वहां से चला जाता है कि शाम को वापस आकर उन मचलियों को निकाल लूँगा, अरे वाह, काम बन गया, मेरे नाच्टिक अंतिजाम हो गया, परूद बिलाव ने मन में सोचा कि यह साबाज के पवितर दिन प वह चल पड़ा, घर पहुचकर उसने मचलियों को लग रखा रात के खाने के लिए, फिरूद बिलाव ने अपने घर का दरवाज़ा बन कर लिया, तक कि कोई बिखारी ऐसा अधू पवितर दिन पर उससे कुछ मांग कर उसे परशान ना करे, और फिर वह सो गया, ऐसे ही ब दरबंदर एक आम के पेड़ पर चढ़ा, और को शाम तोड़ लिये, और फिर वैसे ही उद बिलाव के तरह दिन भर उन्होंने भी सोते रहने की ठानी पर खरगोश इन सब में सबसे पहले उट गया था, वैपने बिल से निकला, गीली घांस को सूँगा और उस पे बैठ गया, उसने सोचा कि जब शाम होगी, तब मेरे पास खाने के लिए ये हरी घांस होगी, तब है उसके मन में एक विचार आया, कि अगर कोई सादू हैं से देना होगा, क्योंकि बहुत सारे लोग खरगोश का मास खाना पसंद करते हैं, खरगोश खाने में जायकेदार होते हैं, ये ठीक रहेगा, और ये सोचकर खरगोश कूट पांग कर अपने काम पर चल पड़ा, मगर ये सब भगवान साका एक बड़े बादल के उपर बैट कर देख रहे थे, और खरगोश की सारी बाते उन्होंने सुन ली थी, उन्होंने कहा, मैं इस खरगोश की परिक्षा करूँगा, कोई भी खरगोश इस दुनिया में इतना द्यापूर्ण और नीस वार्थी नही कैसे हैं आप, क्या आप मुझे कुछ खाने को दे सकते हैं, मैं बहुत भूका हूँ, मैंने पूरे दिन उपवास किया और अब खाने के तलाश में निकला हूँ, खरगोश को अपनी करी हुई प्रतिग्या याद आई, और उसने सन्यासी से कहा, मुझे मालूम है कि मनुश् सही है, सन्यासी बोला, तो फिर इस तरह से तो मेरे पास आपको देने के लिए कुछ नहीं होगा, तो आप मुझे ही क्यों ना अपना भूजन बना कर ग्रहन कर लें, पर खरगोश जी, मैं एक सन्यासी हूँ, और अपने खाने या अपने फायदे के लिए किसी जीव पवितरी दिन पर मार डालना मेरा काम नहीं है, मैं ऐसा कते नहीं करूँगा, पवितरी दिन पर ये अमानवी एकारे है, तो फिर आप ऐसा करें, लकड़ी एकटी करें, और उनसे एक अलाव जलाएं, और मैं उस आग में कूछ जाऊंगा, और पूरी तरह से भुन तब आप मुझे खा लेना, भगवान सागा, खरगोश की इन बातों पर बेहत अचम्बित हुए, पर वे फिर भी इतने संतुष नहीं थे, इसलिए उनना ने तुरंत ही आग जला दी, आग को जलता देख, खरगोश तुरंत ही उसमें कूद गया, खरगोश इलाया, यह, य खास पर बैटा था, और उस सन्यासी के जगा, वहाँ पर भगवान सागा खड़े थे, मैं भगवान सागा हूँ, छोटे खरगोश, मैंने तुम्हारी प्रतिग्या सुनी, और तुम्हारी परिक्षा करने आया था, तुम रतीन हुए, शाबाश, यह निस्वार्त और आती द्यालू साभाव एक ही चीज़ पाने का हगदार है, और वो है अमरता, यह बात पूरे विश्व में जानी जाएगी, कि एक खरगोश ऐसा भी है, जो बेहत द्यालू और निस्वार्त है, भगवान साका ने तब अपना हाथ अकाश की और किया, तब चान निकला ही था, उन दूसरों को दो, तो भगवान तुम्हें देगा, तो फ्रेंज ये थी कहानी, ये कहानी आपको कैसी लगी, प्लीज कमेंट करके ज़रूर बताएं, मेरे चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब भी ज़रूर करें, और बेल आइकन प्रेस करना भी ना भूलें, फ्रेंज अब आप मैं सब्सक्राइबर्स नहीं फैमिली हैं, तो देखते रहिए कहानिया अजब कजब स्टोरी स्वयवा, तो मिलते हैं फ्रेंज, आप सब लोगों से मेरे अगले इंट्रेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए बाइ-बाइ-